हेलो दोस्तों, Phonepay के माध्यम से अपने बैंक में किसी भी Creditcard का पैसा कैसे निकालें। तो आज हम Phonepay में rent pay का यूज ना करते हुए एजुकेशन फ़ीस का यूज करेंगे, ताकि हम rent pay से लगने वाले ज़्यादा चार्जों से बच सकें। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में Phonepay को ओपन कर लेना है और Phonepay को ओपन करने के बाद आपको नीचे की तरफ रिचार्ज एंड बिल पे में एजुकेशन फ़ीस पे क्लिक करना है और वहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, सेंड फीस अमाउंट डायरेक्टली और choose from the list of institute. तो आपको फर्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे फीस अमाउंट एंटर करनी है। यहाँ पे minimum hundred rupees fees amount होनी चाहिए और नीचे इंस्टीट्यूशन नेम में आपको कुछ भी यहाँ पे रख लेना है। लाइक एज मैं यहाँ पे रख लेता हूँ राधा स्वामी। और नीचे की तरफ इंस्टीट्यूट टाइप में आपको Tusion fees सेलेक्ट करनी है और Tusion fees सेलेक्ट करने के बाद आपको कंटिन्यू पे ओके करना है। और यहाँ पे तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, add phone number, add bank account, add Bhim UPI ID. तो आपको यहाँ पे ऐड भीम यूपीआई आईडी पे क्लिक करना है। जैसे मेरे पहले से यहाँ पे ऐड है तो मैं आपको ऐड करके और दिखा देता हूँ। यहाँ पे नीचे कॉर्नर में प्लस का बटन होगा, वहाँ पे आपको क्लिक करना है। प्लस के बटन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे यूपीआई आईडी एंटर एंटर कर ली है और नीचे की तरफ आपको दिखाई देगा वेरीफाई। तो यहाँ पे वेरीफाई करने के बाद आपको निक नेम जो भी है निक नेम यहाँ पे दे सकते हैं और नीचे की तरफ सेव का ऑप्शन होगा, वहाँ पे क्लिक करना है। सेव होने के बाद आपको यहाँ पे नीचे की तरफ दिखाई देगा कंटिन्यू, कंटिन्यू पे क्लिक करना है। और कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे शो होने लगेगा टोटल पेबल को एक हज़ार अठारह रुपये टोटल पेमेंट करनी पड़ेगी। आपका बिल अमाउंट होता है एक हज़ार रुपया और कन्वेंस फीस होती है अठारह रुपये। तो आपका टोटल अमाउंट हो जाता है एक हज़ार अठारह रुपये। तो आपको अपने Creditcard से एक हज़ार रुपये पे अठारह रुपये चार्ज देना पड़ेगा। तो आपको नीचे की तरफ जाकर यहाँ पे ऐड Creditcard ऐड कर लेना है, जिससे भी आप अपना पैसा निकलवाना चाहते हैं। और मेरा पहले से ही ऑलरेडी ऐड है तो मैं यहाँ पे सीवीवी नंबर डाल लेता हूँ। और सीवीवी नंबर डालने के बाद आपको नीचे की तरफ दिखाई देगा पे एक हज़ार अठारह रुपये, तो यहाँ पे क्लिक करना है। और इस पे क्लिक करने के बाद
आपको processing your transaction, please wait, processing your request, please don't reference on. ये हमको अभी बैक नहीं करना है, थोड़ा देर वेट करनी है पेमेंट ओके होने तक, थोड़ा होल्ड रखना है। अभी हमारी प्रोसेसिंग में चल रही है अभी पेमेंट।
और मेरे फ़ोन पे ओटीपी भी आ चुका है। ओटीपी यहाँ पे मेरा ऑटोमेटिक सबमिट हो जाएगा और सबमिट होने के बाद transaction is being processed, please wait. थोड़ा वेट करना है और हमारी पेमेंट अकाउंट से डिटेक्ट हो जाएगी। होल्ड रखें, कनेक्टिंग सिक्योरली। ये हमारे मैसेज आ चुका है, हमारे अकाउंट से एक हज़ार अठारह रुपये कट चुके हैं। ये मैं आपको लाइव प्रूफ दिखा रहा हूँ। देखो ये मेरी पेमेंट सक्सेसफुल हो चुकी है।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.